तेंद्वे के हमले से एक बुजुर्ग की हुई मौत ग्रामीडों में डर का महल 36 कर के उत्तर बस्तर संभाग के कांकेर जिले के सुदुर वनांचल गाओं में इन दिनों तेंद्वा का दहसत देखा जा रहा है शुक्रुवार की रात एक बहत्तर वर्सी ग्रामीड पर तेंद्वे ने हमला कर दिया जिससे ग्रामीड की मौत हो गई है मिली जानकारी के अनुसार पूरा मामला चरामा वन पर इछेतरक है जहां ग्राम पलेवा निमासी गाडाराम जुर्री उम्र बहत्तर वर्स विती रात अपने घर में सोय हुए थे तभी गाउं से 200 मीटर की दूरी पर इसी जंगा से एक तेंद्वा आया और बुजूर्ग ग्रामीड पर हमला कर दिया तेंद्वा बुजूर्ग को घसिरते हुए जंगल की ओर ले जा रहा था तभी ग्रामिडों की आवाज सून तेंद्वा बुजूर्ग ग्रामिड को छोड़ जंगल की ओर भाग निकला तेन्द्वे की हमले से लहुलुहान गामीर को रात में ग्रामीरों की मदद से चारामा अस्पतार लाया गया जहां डॉक्टरों ने उसे मरिध्गोसित कर दिया वन परिछेतर अधिकारी एस आर सिंग ने बताया सनिवार की सुबा आठ बजी घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुँचे थे अभी भी वन अमला गाह में मौझूद हैं मित्तक के परिजनों को 6 लाक मौझा रासी मिलने की बात कही है वहीं घटना के बाद ग्रामीरों में दहसत का महौल दिखा जा रहा है यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजे और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको हर खबर की अपडेट मिलती रहे